Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। जिन मरीजों को श्वास से जुड़ी हुई बीमारी जैसे अस्थमा, सीओपीडी आदि है तो उनको श्वास लेने में दिक्कत होती है, श्वास खींचकर लेनी होती है और कई बार ब्रीथिंग अटैक हो जाते हैं, जिस कारण से मरीज के शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और उस कारण से वह बेहोश भी हो जाता है। इसलिए जब ये डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर द्वारा ऐसी दवाइयाँ दी जाती है जिससे कि उसको श्वास आसानी से आए, श्वास लेने में उसको दिक्कत नहीं हो। यहाँ पर दवाइयों के रूप में इंजेक्शन, टेबलेट तथा इन्हेलर्स दिए जाते हैं। इंजेक्शन तथा टेबलेट तक तो बात ठीक है, लेकिन इन्हेलर की बात आते ही कई सारे कन्फ्यूज़न, डाउट्स तथा मिथ्स हो जाते हैं कि यह इन्हेलर क्यों लिखा जाता है, क्या यह इन्हेलर लेने पर हमेशा ज़िंदगी भर लेना पड़ेगा, कितने प्रकार के अलग-अलग इन्हेलर होते हैं, कब किसे दिया जाता है, इनको लेने का सही तरीका क्या है, और इनके अलावा भी कई अन्य मिथ्स भी होते हैं जिन सभी को आज के इस वीडियो में क्लियर करूंगा। इसलिए वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट Mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। श्वास के पंप जिन्हें हम इन्हेलर तथा MDI metered dose inhaler भी कहते हैं, यह उन व्यक्तियों के लिए प्रयोग लिए जाते हैं जिन व्यक्तियों को नेचुरल रूप से श्वास लेने में समस्या होती है, वो आसानी से श्वास नहीं ले पाती। यह स्थिति दो अलग-अलग कारणों की वजह से होती है। पहला तो किसी बीमारी के कारण और दूसरा टेम्परेरी कंडीशन के कारण। बीमारी जैसे अस्थमा तथा सीओपीडी, जिसे हम क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज कहते हैं, जो फेफड़ों से जुड़ी एक समस्या है। और टेम्परेरी स्थितियों में किसी व्यक्ति को अगर एलर्जी हो गई हो, कोई पॉइजनिंग हो गई हो या किसी medicine का साइड इफेक्ट हो गया हो, तो उस समय उसे श्वास लेने में दिक्कत होती है। तो इस समय यह पंप जो इन्हेलर है मरीज को दिए जाते हैं और दोनों ही समय में अलग-अलग इन्हेलर दिए जाते हैं और मरीज की नीड के अकॉर्डिंग व्यक्ति को अलग इन्हेलर दिए जाते हैं। अब कौन से कौन से इन्हेलर कब दिए जाते हैं, कितने प्रकार के अलग-अलग इन्हेलर होते हैं, वह सभी हम यहाँ पे जान रहे हैं। अगर अलग-अलग इन्हेलर्स की बात की जाए तो इन्हेलर्स को अलग-अलग ग्रुप में बांटा गया, जिसमें beta two agonist, anticholinergic drug, cromoglycate तथा ग्लूकोकोर्टिकोइड्स, इसके अंतर्गत जो श्वास की दवाइयाँ आती है वह सभी इन्हेलर के रूप में अवेलेबल है। दवाइयों के नाम जान लेते हैं, जैसे salbutamol, levosalbutamol, formoterol, ipratropium, tiotropium, salmeterol, beclomethasone dipropionate, budesonide, fluticasone propionate, flunisolide, सिक्लोसोनाइड, इस तरह के अलग अलग दवाइयों के नाम हैं जिनको इनहेलर के रूप में बनाया जाता है। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन हुआ कि क्या ये नाम है, तो यहाँ पर हम पंप को जो इनहेलर है उनको नाम से जान लेते हैं कि मेडिकल स्टोर पर मार्केट में क्या क्या नाम से ये अवेलेबल है। तो सबसे पहला और बहुत ही कॉमन यूज़ लिया जाने वाला जो इनहेलर है वह है अस्थालिन पंप, जो सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसमें साल्बुटामोल दवा होती है। अगला है एरोकोट इनहेलर, जिसमें लिवोसाल्बुटामोल तथा बेक्लोमेथासोन होता है। नेक्स्ट पल्मिकोर्ट इनहेलर, जिसमें बुडेसोनाइड होता है। अगला फोराकोर्ट, जिसमें फॉर्मेट्रोल तथा बुडेसोनाइड होता है और यह बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, इसे कभी ना कभी आपकी जान पहचान वालों ने आपने यूज़ लिया होगा। नेक्स्ट इनहेलर है फ्लोहेल इनहेलर, जिसमें फ्लूटिकासोन होता है। सिक्लोहेल इनहेलर, जिसमें सिक्लेसोनाइड होता है। डिओलिन इनहेलर, यह फोर्ट में भी आता है और डिओलिन प्लेन में भी आता है, इसमें इप्राट्रोपियम तथा लियोसाल्बुटामोल कॉम्बिनेशन होता है। सेरोबिड इनहेलर, जिसमें सेल्मेट्रोल होता है तथा फोर्मोसोन इनहेलर, जिसमें फॉर्मोट्रोल तथा फ्लूटिकासोन, ये दवाइयाँ होती है। इस तरह से ये अलग अलग प्रकार के जो पंप है, इनहेलर है, मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है और सबको मरीज की आवश्यकता के अनुसार डॉक्टर द्वारा दिए जाता है। अब किस पंप को कब दिया जाता है, कौन से मरीज को कौन सा पंप देते हैं, इसके बारे में भी काफ़ी डाउट रहता है, इसे भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। मरीज को कौन सा इनहेलर देना है यह मरीज की कंडीशन पर डिपेंड करता है, उसकी कौन सी स्थिति है उस पर डिपेंड करता है। अगर उसको पर्टिकुलर बीमारी है, किसी बीमारी से पीड़ित है जैसे कि अस्थमा तथा सीओपीडी, तो उसको शुरुआत में साल्बुटामोल पंप दिया जाएगा, जिसको आप अस्थालिन के नाम से जानते हैं, सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। और अगर इससे ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है या एक समय तक लेने के बाद इससे फ़ायदा होना बंद हो जाता है, तो उसमें ग्लूकोकोर्टिकोइड्स स्टेरॉइड मिला देते हैं या कोई अन्य दवा भी एंटीकोलिनर्जिक मिला के इसे दे दिया जाता है जो मरीज की नीड पे होता है, जिसको अभी हमने जाना था। और अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी के कारण, किसी पॉइजनिंग के कारण, किसी मेडिसिन के साइड इफेक्ट के कारण श्वास संबंधी समस्या हुई है, तो उसको ब्रोंकोडायलेटर तथा ग्लूकोकोर्टिकोइड्स का कॉम्बिनेशन दिया जाता है, जैसे कि लीवोसाल्बुटामोल तथा बेक्लोमेथासोन डाइप्रोपियोनेट। यह देकर उसके जो श्वास संबंधी समस्या उसको ठीक किया जाता है। और जैसे जैसे सीवियरिटी बढ़ती है इसका जो पंप है वह चेंज होता रहता है। तो जो कॉमनली यूज़ लिए जाने वाले पंप है उसको मैंने यहाँ पे बता दिया है और कितने प्रकार के होते हैं वह भी हमने जान लिया है। इस इनहेलर की क्या डोज होती है तथा इसको किस तरह से लेना चाहिए, अगर इसकी बात करें तो पहले डोज को जान लेते हैं। ये कोई भी तरह का पंप हो, सबकी जो डोज होती है फिक्स्ड रहती है। अगर एक बार आप इस पंप को पुश करेंगे तो फिक्स मीटर डोज में आपको इसकी दवा आएगी, उसको आपको इनहेल करना है। ऐसे दिन में दो बार या दिन में तीन बार एक एक पंप या दो दो पंप लेने की सलाह दी जाती है। और अगर किसी व्यक्ति को ज़्यादा समस्या नहीं है तो जब उसको ज़्यादा समस्या हो रही है, अटैक्स आ रहे हो, तो उसको एक बार दवा की डोज लेने की सलाह दी जाती है जब उसको आवश्यकता होती है। तो इस तरह से इसकी डोज दी जाती है और जो ड्यूरेशन है वह कभी भी फिक्स नहीं होता है। और इसके बारे में बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन बना कि इसकी क्या ड्यूरेशन होती है, क्या इसको एक बार लेना शुरू करते हैं उसके बाद ज़िंदगी भर लेना पड़ेगा।
तो जब भी दवा लेते हैं आपको ज़रूर से पता है कि चाहे टेबलेट लो, सिरप लो या इंजेक्शन लो, जब तक आपकी बीमारी है तब तक आप दवा लेते हैं, उसके बाद उस दवा को बंद कर देते हैं। वो की वो स्थिति है इस इन्हेलर के साथ में, एमडीआई के साथ में। जब तक आपको श्वास से जुड़ी हुई समस्या है तब तक यह इन्हेलर डॉक्टर द्वारा आपको दिया जाता है, उसके बाद बंद कर दिया जाता है। अब यदि किसी व्यक्ति को बड़ी बीमारी है जैसे अस्थमा तथा सीओपीडी, तो उसको जब तक अस्थमा पूरी तरह से ठीक नहीं होता तब तक यह इन्हेलर लेना पड़ेगा। और किसी व्यक्ति को अगर एलर्जी कंडीशन के कारण, किसी साइड इफेक्ट के कारण यह इन्हेलर दिया है तो उस समय जब उसकी श्वास लेने के संबंधी समस्या दूर हो जाए तो ये इन्हेलर बंद कर दिया जाता है। इन्हेलर का अगर कंपैरिजन टेबलेट के साथ किया जाए तो टेबलेट के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा सेफ है ये इन्हेलर, क्योंकि जब आप इन्हेलर लेते हैं तो डायरेक्टली आपके लंग्स में जो साइट है वहाँ पे कार्य करती है, बल्कि जब टेबलेट लेते हैं तो वो लीवर में जाती है, वहाँ पे मेटाबोलाइज होती है, कुछ लीवर को भी टॉक्सिक करती है, किडनी में भी टॉक्सिसिटी करती है, फिर जाके असर करती है। लेकिन ये इन्हेलर सीधे आप ब्रीथ के साथ लेंगे, श्वास के साथ लेंगे, साइड पे जाकर काम करेंगे तो ज़्यादा नुकसान भी वो नहीं करते। तो यह मिथ निकाल दें कि इन्हेलर लेना खराब है और अगर इन्हेलर आपको एक बार लिखा है तो ज़िंदगी भर लेना पड़ेगा। जब तक आवश्यकता है इसको दिया जाता है, उसके बाद बंद कर दिया जाता है। तो यहाँ पर यह भी डाउट मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब जान लेते हैं इस इन्हेलर को किस प्रकार से लेते हैं, इसका प्रॉपर तरीका क्या है। सबसे पहले इन्हेलर को पैकिंग में से बाहर निकालें, फिर अंगुलियां उस कंटेनर के ऊपर तथा अंगूठा थोड़ा मुंह की तरफ रख के अच्छी तरह से इसको 8 से 10 सेकंड तक हिलाएं। हिलाने से इसकी जो दवा है वो एक्टिव हो जाएगी। फिर इस इन्हेलर का पंप का जो मुंह है, कुछ केप है, इसको हटा लें और अपने मुंह में इसको रखें कुछ इस तरह से। मुंह में रखने से पहले आपको जो अपने फेफड़ों में हवा है उसको बाहर फेंक देनी है। फिर इसको मुंह में रख के ऊपर से अंगुली के सहायता से उसको दबाना होता है, जिससे कि जो दवा है आपके मुंह में चली जाए। फिर इसको डीप इन्हेलर कर, इनहेल करके अंदर तक खींच के मुंह बंद कर लेना होता है और नाक से भी आपको श्वास नहीं लेनी। यह 5 से 10 सेकंड तक करना होता है। जब आप ऐसा करते हैं तो दवा की पूरी मात्रा या ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा आपके फेफड़े में जाती है और जल्दी आपको असर मिलता है। जब आपका ये एक डोज पूरी हो जाए तो फिर इन्हेलर को ढक्कन लगा के वापस आपको रख देना होता है और प्रत्येक बार इसको इस तरह से यूज़ लेना है। जब आप एक हफ्ते से ज़्यादा तक इसको यूज़ ले लेते हैं तो उस समय आपको यह जो इसका कंटेनर इसको बाहर निकाल देना है और ये जो प्लास्टिक की बॉडी है इसको अच्छे सर्फ के पानी से धो देना है, जिससे कि इसमें कोई इन्फेक्शन नहीं रहे। साथ ही जितनी बार आप पंप लेते हैं तो इसके लिए आपने सुना होगा कि पंप लेने से आपके दांत खराब हो जाते हैं और मुंह में स्मेल आती है, तो इसका ज़रूर से ड्रॉबैक है। उससे बचाव के लिए आप इन्हेलर की दवा खींचने के बाद प्रत्येक बार आप कुल्ला कर लें और मुंह में अंगुली घुमाकर दांतों को साफ कर लें, जिससे कि आपको स्मेल का तथा दांतों का खराब होने का खतरा नहीं रहेगा। तो इस तरह से अगर इन्हेलर का प्रयोग करते हैं तो बहुत ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है। और जो इन्हेलर है कितने प्रकार के होते हैं, किस किस समय के दिया जाता है, पूरी डिटेल मैंने एक ही वीडियो में आपको बता दी। अगर आप वीडियो पर लास्ट तक बने हुए हैं तो ज़रूर से आपको पूरी जानकारी मिली होगी। और मेरा ये दावा है अगर इस वीडियो को आप पूरा देखते हैं तो आपको किसी प्रकार का डाउट नहीं रहेगा।
उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिली होगी, वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो, जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें, जो पास में बेल आइकन है इसे दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन में क्लिक करें, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सके और सबसे पहला मेरा वीडियो आप देख सकें। आप थे अपने दोस्त Mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful to medicine users.